हाई फ्रेंज वेलकम टो क्रेजी फो हेल्थ आज हम बनाएंगे सिर्फ तीन इंग्रीडियन्स के साथ एक बहुती टेस्टी लडू जो बनी है बच्ची हुई रोटी के साथ तो चली देखते इसको कैसे बनाते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है रोटी जो मेरे घाय पे बच गई थी तो मैंने यहाँ पे तीन रोटी लिया है इसको अब हम इस तरीके से तोड़ कर एक मिक्सी में डाल कर पीस लेंगे अक्सर हमारे घरों में रोटी बच ही जाती है उसको अगली बार से ना फेके इस तरीके से आप लड़ू बना सकते हैं जो की बहुत ही टेस्ची लगती है तो हमें इस तरीके से रोटी को दरदरा पीसना है और पीस कर अब हम उनको निकाल लेंगे इस लड़ू में आपको चीनी की भी जरुवत नहीं है तो अब एक पैन लेंगे उसमें हम डालेंगे हलका सा घी और घी को गरम कर लेंगे उसमें अब जाएगा जागरी का पाउडर आपके पस जागरी का पाउडर ना हो तो आप गुड को भी काट कर या ग्रेट कर डाल सकते है या फिर उसको पीस कर भी डाल सकते है इस टेज़ पे हम जागरी पाउडर को हलका सा मेल्ट कर रहे हैं, हमें उसे जादा पकाना नहीं है, तो देखी जागरी पाउडर बिल्कुल तुरंथ में पिघल जाता है, अब हम इस जागरी के सिरप को हमारे रोटियों के उपर डाल देंगे, इस टेज़ पे आप चाहे तो इसमें इलाइची का पाउडर भी डाल सकते हैं, या फिर आप कोई ड्राइफ रूट पी चाहे तो वो डाल सकते हैं, मैं इसको पसंद करती हूँ, इसी तरीके से क्योंकि बहुत टेस्टी लगती है, इसमें हमें कोई महनत नहीं है, तो घर पे जब अगली बार रोटियां बच जाए तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिए, रोटियां बच नहीं भी जाए तो आप एक्स्ट्रा रोटी भी बना सकते हैं, क्योंकि ये जो लड्डू है, ये परफेक्ट डेसर्ट का काम करती है, इसको आप फ्रिज पे रखकर द जादा घीच चाहिए, और इसका बेस्ट पार्ट ये है कि ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो इस लड्डू को अपने घर पे अगली बार ज़रूर बनाईए और मुझे अपने फीडबाक शेर करिए, मैं आप ये उपर स एक-एक काजू का टुकरा से गार्निश कर रही हूँ, आप इसको कैसे भी गार्निश कर सकते हैं, और लीजी हमारा बचा हुआ रोटी का लड्डू बनके बिलकुल रेडी है, बिलकुल मॉइस्ट होता है ये खाने में, इसको आप जरूर ट्राइ कीजिए, और मुझे बता लगी की आपू कैसी लगी?